अगर आप टैरो में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आप व्हाट्सएप करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि कॉल्स एट टाइम्स मिस हो जाती हैं, लेकिन व्हाट्सएप आप करते हैं तो आपको जवाब ज़रूर मिलता है। और अगर आपका टैरो ऑकल्ट में बहुत इंटरेस्ट है लेकिन अभी आप सीखने के मूड में नहीं हैं, आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। और इन दोनों के ही लिंक्स यानी कि टैरो सर्टिफिकेशन और वेबिनार के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जून 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, फाइनली अगेन जून मंथ में आप दोनों के बीच में क्या रह रहा है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, मून साइन हो या फिर सन साइन हो। तो चलिए जी देखते हैं कि जून मंथ में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है लवर्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर जून स्टार्टिंग में आपकी तरफ से इस Relationship में एक डिस्टेंस आ रहा है या फिर एक डिस्टेंस आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए इस डिस्टेंस के लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि मिसकम्युनिकेशन हुआ, कुछ के लिए हो सकता है Partner की कोई बात आपको हर्ट करी, कुछ के लिए हो सकता है कि आपकी तरफ से कोई ऐसी बात हुई जिसकी वजह से इशू मसला हुआ, क्योंकि आपके लिए यहाँ पे स्टिल हर्ट का कार्ड है। तो जो भी हुआ हो, आप बहुत हर्ट हो रहे हैं, आप मन ही मन काफ़ी दुखी परेशान हो रहे हैं। और देखिए यहाँ पर आपकी परेशानी का रीज़न जून मंथ की एनर्जीज नहीं रहते हुए दिख रही हैं। कुछ आप दोनों के बीच में पहले से हुआ है या फिर you know June starting में हुआ होगा, उसकी वजह से आप you know इन एक हर्ट एनर्जीज में रह रहे हैं। आई होप यू अंडरस्टैंड। मतलब ऐसा नहीं है कि जून मंथ में कुछ हो रहा है, कोई बात आप लोगों के बीच में पहले से ही हुई, इसके एक ज़्यादा चांसेस मुझे रहते हुए दिख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी लवर्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप अपने Partner के साथ बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्ट महसूस करते हैं। हो सकता है कि कुछ Aquarius को ऐसा लगता हो आपके Partner आपके सोलमेट हैं, Twin flame हैं, और इसके बावजूद भी कहीं you know किसी भी लेवल पे, कुछ के लिए फिजिकल हो सकता है, कुछ के लिए इमोशनल मेंटल हो सकता है, आप एक दूरी सी बना रहे हैं या फिर महसूस कर रहे हैं।
एंड यहाँ पे देखिए सॉल्विंग एन इशू का भी कार्ड है, तो फिर से कहूँगी कुछ मसला हुआ है जिसको जून मंथ में सॉल्व करने की कोशिश है या फिर आप मन ही मन चाह रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ कॉइन्स रिवर्स का कार्ड कहता है मन में आपको ऐसी फीलिंग हो सकती है कि भाई जो भी आप दोनों के बीच में हुआ उसका एक मेन रीज़न, मतलब डीप डाउन जाकर अगर हम देखें कि भाई क्या उसका एक रूट कॉज है, तो एक इमेच्योर एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। और आपको कहीं ऐसा लग सकता है कि इसी इमेच्योरिटी की वजह से ये सारे मसले हुए हैं, ये सारे इश्यूज हुए हैं, अच्छी खासी चीज़ें चल रही थी और ये खाम खा you know चीज़ें गड़बड़ा गई इमेच्योर एनर्जीज़ की वजह से। एंड कहीं देखिए चैरियट रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं। अब देखिए ये आगे बढ़ना सबके लिए डिफर करेगा। कुछ Aquarius के लिए हो सकता है कि भाई किसी लेवल पे मन में ख्याल आ रहा हो, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप ऐसा कर रहे हैं या फिर ऐसा हो रहा है, जैसे होता है ना हमें ख्याल आता है कि बस भाई अब ये Relationship एंड करो, आगे बढ़ो, स्पेशली जब इश्यूज मसले होते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ऐसा हो जाता है, लेकिन बहुत सारे थॉट्स आते हैं हमारे मन में, तो ऐसी एक एनर्जीज़ हैं। लेकिन आप ऐसा सोच तो रहे हैं या फिर ख्याल तो आ रहा है, लेकिन आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो मसले हैं, जो भी इश्यूज़ आप दोनों के बीच में हो रहे हैं, आप चीज़ों का कंट्रोल लेके अपने हाथ में उन इश्यूज़, उन मसलों को सॉल्व करना चाह रहे हैं। क्योंकि देखिए चैरियट रिवर्स के नीचे सॉल्विंग एन इशू का भी कार्ड है, लेकिन कहीं आप उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं, उस तरीके से चीज़ों को आपकी तरफ से मुझे नहीं दिख रहा है कि आप सॉल्व कर पा रहे हैं। यहाँ पे कंट्रोलिंग का कार्ड कहता है या तो आप थोड़े से कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपके Partner बहुत कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं। और देखिए आपके Partner के कार्ड्स मैं देख पा रही हूँ, तो डेफिनेटली अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप गलत नहीं हैं, आपके Partner थोड़े से कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग तो हो रहे हैं। वैसे उनकी एनर्जीज दिख रही हैं, अभी मैं कार्ड्स बताऊंगी तो आप और अच्छे से समझ पाएंगे। और यहाँ पे भी देखिए कंट्रोल के बहुत सारे मतलब रहेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है Aquarius आप अपनी फीलिंग्स, इमोशंस को कंट्रोल करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए मैंने बताया कि आपको लग रहा है कि आपके Partner कंट्रोलिंग हो रहे हैं। कुछ के लिए आप भी हो सकता है थोड़े से रह रहे हो, लेकिन फिर से मैं कहूँगी आपकी ऐसी एनर्जीज दिख नहीं रही हैं। यहाँ पे चैरियट रिवर्स का कार्ड किसी लेवल पे कह रहा है बट बहुत ज़्यादा है, आपके लिए नहीं रहता हुआ दिख रहा है। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे amazing chemistry and king of wands के कार्ड्स हैं। और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर जून स्टार्टिंग में आपके Partner हो सकता है अपनी तरफ से बहुत एक एफर्ट कर रहे हों, बहुत एक इनिशिएटिव ले रहे हों इस Relationship के लिए, और हमने देखा कि आपको कोई बात हर्ट कर रही है, आपको कोई बात दिल में परेशान कर रही है, तकलीफ दे रही है, तो हो सकता है आपके Partner आपकी इस हर्ट, इस परेशानी को ठीक करना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए अमेजिंग केमिस्ट्री का कार्ड कहता है कि आपके Partner को ऐसा लगता है कि भाई आप दोनों की केमिस्ट्री बहुत ज़बरदस्त है, आप दोनों का कनेक्ट बहुत ज़बरदस्त है, और इसीलिए शायद वो एक्शन इनिशिएटिव भी ले रहे हैं, चीज़ों को ठीक भी करना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए कहीं स्टार्टिंग जून के बाद यानी कि मिड जून में वो सरफेस लेवल पे इन सब चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। फिर से मैं एक बार क्लियर कर दूं, जून स्टार्टिंग में या कुछ टाइम से जो भी आपके Partner के एफर्ट हैं, इनिशिएटिव हैं चीज़ों को अगर ठीक करने के या फिर अदरवाइज़ भी, वो काफ़ी जेन्युइन एफर्ट्स रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि अमेजिंग केमिस्ट्री का कार्ड कहता है वो वाकई में बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्ट आपसे महसूस कर रहे हैं। लेकिन देखिए हमने देखा कि आप कहीं हर्ट हो रहे हैं, आप कहीं you know इमेच्योरिटी से या तो चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर उस तरीके से चीज़ों को नहीं क्लियर कर रहे हैं, तो हो सकता है कि वो भी मिड जून के बाद एक थकावट सी महसूस करें, क्योंकि यहाँ पे ड्रेन्ड का कार्ड कहता है कि उनको ऐसा लग सकता है कि बस थक गए, अब वो रिजल्ट नहीं मिल रहा, अब वो एफर्ट नहीं मिल रहा। तो इसीलिए शायद मिड जून में यहाँ पे मैजिशियन का कार्ड कहता है कि वो सरफेस लेवल पे चीज़ों को मैनिपुलेट कर रहे हैं, सरफेस लेवल पे डिप्लोमेटिकली आपके साथ डील कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन नीड अ ब्रेक का कार्ड कहता है कि उनको ऐसे लग रहा है कि भाई थोड़ा सा पॉज लेके ना थोड़ा सा रेस्ट दे देना चाहिए। कभी कभी होता है ना, हमें लगता है कि सामने वाले को थोड़ी ढील दे दो, ढील दे दो इतना मतलब जो वो कह रहे हैं करने दो, मतलब बहुत ज़्यादा पीछे मत जाओ, बहुत ज़्यादा you know उनको परस्यू मत करो या कन्विंस मत करो। तो यहाँ पे देखिए फिर से मैं आपको क्लियर कर दूं कि सरफेस लेवल पे वो कर रहे हैं, क्योंकि मैजिशियन का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल पे आपके साथ बातचीत भी कर रहे होंगे, आपके साथ कम्युनिकेशन भी उन्होंने रखा है और एक्शन इनिशिएटिव भी मिड जून तक वो लेते रहेंगे, थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग भी रहेंगे, लेकिन मन ही मन उनको ये ख्याल आ सकता है कि बस यार कोई फ़ायदा नहीं है, अपना आप टाइम एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं। और कहीं देखिए एंड जून के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि काफ़ी लॉजिकल होते हुए दिख रहे हैं, काफ़ी you know mind से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं, एक डिटैचमेंट भी उनकी तरफ से आप महसूस कर सकते हैं और थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग तो वो मिड जून के बाद से रहते हुए देख ही रहे हैं। हालांकि देखिए जून मंथ में ही पूरा रहते हुए दिख रहे हैं, लेकिन ये एनर्जीज मिड जून के बाद ज़्यादा और स्ट्रांग रह सकती हैं। अब देखते हैं कि जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है कॉट। अब यहाँ पे सिर्फ लिखा हुआ है कॉट। कॉट के बहुत सारे मतलब हो सकते हैं। लिटरल हिंदी का अगर हम मतलब देखें तो पकड़ना। अब देखिए यहाँ पे कोई भी चीज़ हो सकती है। ये भी हो सकता है आपने अपने Partner का झूठ पकड़ा या Partner ने आपका कोई झूठ पकड़ा, क्योंकि आप हर्ट हैं तो मैं ये एज्यूम कर रही हूँ कि शायद Partner ने कोई झूठ बोला, उसको आपने पकड़ा और आप हर्ट हो रहे हैं। या देखिए कितनी बारी होता है हमारी भी कोई गलती हो जाती है और Partner हर्ट हो जाता है तो, या फिर उनको बुरा लग रहा होता है तो भी हम हर्ट हो जाते हैं, तो कुछ भी हो सकता है।
कुछ के लिए हो सकता है कि या तो आपको आपके Partner ने फ्लर्ट करते हुए पकड़ा या आपने अपने Partner को किसी और के साथ फ्लर्ट करते हुए पकड़ा या चीटिंग करते हुए पकड़ा। अब जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा यहाँ पे कॉट का मतलब, और इस पिक्चर को अगर आप देख पा रहे हो तो इसमें you know एक चीटिंग करते हुए किसी को पकड़ा, वो वाली पिक्चर है, बट ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफर करेगा। किसी भी चीज़ के लिए आपने अपने Partner को पकड़ा या Partner ने आपको पकड़ा, इन द सेंस यहाँ पे झूठ, चीटिंग, फ्लर्टिंग या इस तरीके की चीज़ें। और शायद इसीलिए देखिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा पॉज ले रहे हैं और सोच रहे हैं कि भाई आगे कैसे करना चाहिए, या किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, किसी चीज़ का वेट आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कर रहे हैं। और देखिए मिड जून में यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि बहुत इमेच्योर एनर्जीज रह रही हैं। हालांकि देखिए ये इमेच्योर एनर्जीज आपकी तरफ से रह रही हैं और यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी Aquarius कि अगर आप भी ऐसा ही कुछ महसूस करें तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि यहाँ पे देखिए पेज ऑफ वॉन्ड्स का card immature enthusiasm, immature excitement की बात करता है और कहीं you know एक एंग्शियस रेस्टलेस वाली एनर्जीज की भी बात करता है। और यहाँ पे डीपर लेवल के लिए वेस्टिंग टाइम का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी को ऐसे लग सकता है भाई अपना टाइम एनर्जी वेस्ट करें, कुछ कॉन्क्रीट निकलने नहीं वाला है। और शायद इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज जजमेंट रिवर्स का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा स्टक आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग करने की ज़रूरत है। अब देखिए अगेन ये कोई भी चीज़ हो सकती है, कुछ के लिए हो सकता है जो मसले, जो इश्यूज आप दोनों के बीच में चल रहे हैं, इनको एंड करके नई बिगनिंग करने की ज़रूरत है, इनको लेट गो करने की ज़रूरत है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं लेट गो कर पा रहे हैं। कुछ के लिए ये Relationship भी हो सकता है जिसको एंड करके आगे बढ़ने की ज़रूरत है। कुछ के लिए पर्सनल प्रोफेशनल फ्रंट में you know आपके या उनके कुछ इश्यूज चल रहे हैं, उनको एंड करके इस Relationship में नई बिगनिंग करने की ज़रूरत है। क्योंकि देखिए अगर पर्सनल फ्रंट में या प्रोफेशनल फ्रंट में भी कुछ इशू हो तो वो कहीं हमारे Relationship को भी इम्पैक्ट करता है। तो फिर से जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग करने की ज़रूरत है। हो सकता है इन द प्रोसेस आप दोनों में से कोई एक ज़्यादा क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं, इस चीज़ को भी चेक करके करेक्ट करने की ज़रूरत है। आपके partner critical judgemental and June में ज़्यादा होते हुए दिख रहे हैं। एंड अफेयर्स कनेक्शंस का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक हो सकता है और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं और लोगों से बातचीत कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक्टिव रह रहे हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए जून 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी, आपको आपके सवालों का जवाब मिला, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।